रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग political science से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो बोर्ड एग्जाम 2023 के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम लोग के सामने फर्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 1 दिसंबर, ऑप्शन बी है 10 दिसंबर, ऑप्शन सी है 24 दिसंबर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1 दिसंबर। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया गया? तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिहार। साथ ही आपको ही बता दें कि पंचायती राज व्यवस्थाओं को लागू करने वाला प्रथम राज्य राजस्थान था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Marshal Tito. साथ ही आपको ही बता दें कि प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन 1961 ईस्वी में हुआ था और कहाँ हुआ था? तो बेलग्रेड में हुआ था। फ्रेंड्स, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि 73वें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? फ्रेंड्स, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 11वीं अनुसूची। साथ ही आपको ही बता दें कि यह संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? ऑप्शन ए है अमेरिका, ऑप्शन बी है इंग्लैंड, ऑप्शन सी है सोवियत संघ और ऑप्शन डी है चीन। तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सोवियत संघ। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। हम लोग के सामने अगला प्रश्न कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? ऑप्शन ए है 49, ऑप्शन बी है 50, ऑप्शन सी है 51 और ऑप्शन डी है 52। तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 50। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? फ्रेंड्स, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी 1990 में। साथ ही आपको ही बता दें कि जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हम लोग के सामने अगला प्रश्न कर रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 360। साथ ही आपको ही बता दें कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल को लगाया जाता है और आपको ही बता दें कि अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति शासन को लगाया जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हम लोग के सामने अगला प्रश्न है कि भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी छः। साथ ही आपको ही बता दें कि पहले भारतीय नागरिकों को सात प्रकार के मौलिक अधिकार प्राप्त थे, लेकिन आगे चलकर चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। इस प्रकार हमारे संविधान में कुल छः प्रकार के मौलिक अधिकार उपलब्ध है। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी दो अक्टूबर को। साथ ही आपको ही बता दें कि यह अहिंसा दिवस महात्मा गांधी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। फ्रेंड्स, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी ऑस्ट्रेलिया से। साथ ही आपको ही बता दें कि लिखित संविधान की व्यवस्था अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। हम लोग के सामने अगला प्रश्न है कि कानून का समान संरक्षण शब्दावली कहाँ से लिया गया है? तो इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अमेरिका। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हम लोग के सामने अगला प्रश्न है कि उल्फा एक आतंकवादी संगठन है किसका? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भारत। साथ ही आपको ही बता दे कि उल्फा असम राज्य का एक सक्रिय आतंकवादी और उग्रवादी संगठन है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो इसका सही उत्तर है option number C Mohammad Ali Jinnah. साथ ही आपको बता दें कि मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तानी निवासी थे। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ तिरानवे में। साथ ही आपको ये बता दें कि इस संघ का मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करते हैं कि हमारे द्वारा बताए गए सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यदि आ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों को साथ शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।